नमस्कार मैं विनोद उर्द की खेती मुख रूप से खरीब के मौसम में की जाती है इसकी खेती उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में की जा सकती है उर्द की खरीब के मौसम में उगाई जाने वाली प्रजातियां जैसे की सेखर 3, आजाद उर्द 3, पंत उर्द 31, नरेंद उर्द 1, WB 108, पंत U 30, IPU 94, PDU 1 आधी प्रमुक प्रजातियां है खेत की तैयारी उर्द की खेती के लिए नम एवं गर्म मौसम की आसकता पड़ती है उर्द की ब्रद्धी के लिए 25-30 डिग्री सेंटी ग्रेट ताप मान उप्युक्त होता है उर्द की खेती के लिए समचित जल निकास वाली बलूई दोमट तथा दोमट भूम उप्युक्त मानी जाती है उर्द के लिए 7-8 पीच मान वाली भूम उप्युक्त होती है खेत की पहली जुताई हैरों से करने के बाद 2-3 जुताई कल्टीवेटर से करनी चाहिए आखरी जुताई में पाटा लगा कर खेत को समतल बना लेना चाहिए बीच की मात्रा एवं बौवाई उर्द की बौवाई जुलाई के प्रथम सत्ताई में करनी चाहिए बौवाई के लिए बीच की मात्रा 12-15 किलोग्राम प्रति हेक्टेर आवसकता होती है बीच को 2 ग्राम थीरम से 1 किलोग्राम बीच की दर से उपचारित करने के बाद बीच को राइजोबियम कल्चर के एक पैकेट से 10 किलोग्राम बीच का उपचार करना चाहिए उर्द की बौवाई हल के पीछे लाइन में करनी चाहिए बुवाई में लाइन से लाइन की दूरी 30 से 45 cm रखनी चाहिए खाद एवम उरवरक उर्द की फसल में 15 से 20 किलोग्राम नत्रजन, 40 किलोग्राम फासफोरस, 20 किलोग्राम सलफर तथा 200 किलोग्राम जिफसम प्रेक्ट हेक्टेर की दर से तत्त के रूप में प्रियोग करना चाहिए उर्वरकों की पूरी मात्रा बुवाई के समय कुणों में 2 से 3 cm गहराई पर देना चाहिए उर्द की फसल में दाना बनते समय दो प्रित्सत यूरिया का चिड़काव करने से उपज में ब्रिध्धि होती है सिचाई, खरीब के मौसम में उर्द की फसल में वर्षा कम होने पर फलियां बनते समय एक सिचाई करना अतियावश्यक है खर्पतवार नियंतरण उर्द की बुवाई के लगभग 30 दिन बाद पहली निराई गुड़ाई करनी चाहिए दूसरी 40 से 45 दिन के बाद निराई गुड़ाई करते हैं खर्पतवारों के रासाइनिक नियंतरण के लिए पेंड़ा मितलीन 30 एसी की 3.3 लीटर मात्रा अथवा एलाकलोर 50 एसी की 3 लीटर मात्रा को 600 से 700 लीटर पानी में घोल कर बुवाई के बाद 2-3 दिन के अंदर भूम पर छिड़काव कर देना चाहिए जिससे की खर्पतवारों का जमाव ना हो सके रोग नियंतरण उर्द की फसल में प्राया पीला चित्रवर्ण रोग लगता है इस रोग से संपूर्ण पत्ती पीली पड़ जाती है इस रोग के बिशान सफेद मक्खी द्वारा फैलता है रोग नियंतरण के लिए डाई मिथोएट तीस इसी की एक लीटर मात्रा या मिथाइल ओडी मेटान पचीस इसी की एक लीटर मात्रा छैसो से सासो लीटर पानी में घोल कर छिड़काव करना चाहिए उर्द का पत्र दाग रोग इस रोग में पत्तियों पर गोलाई लिये हुए भूरे रंग के कोडिये धब्बे बनते हैं इसके बीच का भाग हलका भूरा तथा किनारा लाल बैगनी रंग का होता है इस रोग की रोग थाम के लिए 3 किलोग्राम कापर आक्सी क्लोराइड प्रत हेक्टेर की दर से 10 दिन के अंत्राल पर 2-3 छिड़काव करना चाहिए कीट नियंत्रन उर्द की फसल में थ्रिप्स हरे फुत के कमला कीट एवं फली बेदक कीट लगते हैं कमला कीट यह कीट पत्तियों को खाकर पौधे को ठूट बना देता है इनके नियंत्रन के लिए क्लोरोपारिफास 20 EC की 1.5 लीटर मात्रा को प्रति हेक्टेर की दर से 600 से 700 लीटर पानी में घोल कर छिड़काव करना चाहिए फली बेदक कीट इस कीट की सूनियां फलीयों में छेद करके उनके अंदर दानों को खाती हैं इनके नियंत्रन के लिए क्यूनालफास 25 EC की 1.25 लीटर मात्रा को प्रति हेक्टेर की दर से 600 से 700 लीटर पानी में घोल कर छिड़काव करना चाहिए कटाई एवं उपज जब फसल की फलियां पूरी तरह से पक कर सूख जाएं तभी कटाई करनी चाहिए मडाई करके बीज अलग कर लेना चाहिए उर्द की फसल से खरीप में उपज 12 से 15 कुंतल प्रति हेक्टेर प्राप्त होती है धन्यवाद